बारिश हो रही हो और अगर ऐसे में गर्मा गर्म पकौड़े मिल जाए फिर तो बारिश का मज़ा ही आ जाए। तो चलिए बनाते हैं आज मूंग दाल के पकौड़े। तो यहाँ पे सबसे पहले मूंग दाल को छः से सात घंटे के लिए अच्छे से भिगो लें। इसके बाद इसे ग्राइंडर जार में डाल के इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और जीरा डाल के और इसे कर ले अच्छे से ग्राइंड। इसके बाद इसे एक बोल में निकाल ले। इसमें थोड़ा सा हींग ऐड करें, थोड़ा सा जीरा इसमें ऐड कर दे और इसके बाद इसमें थोड़ी थोड़ी मसाले ऐड कर दे। तो यहाँ पे ज़रा सा हल्दी का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, साथ ही में नमक ऐड करी हूँ स्वाद अनुसार और ज़रा सा धनिया पाउडर। और इसके अलावा इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इस सभी को बिल्कुल बारीक कट करना है और इन सभी को इसमें डाल देना है, बहुत ही अच्छा इसमें लगता है। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर दे, तेल को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया और कुछ इस तरीके से हाथों से पकौड़े बना के और गर्मा गर्म तेल में डालते जाओ, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से क्रंची होने तक ना फ्राई कर लें। और बस जब तक हमारे ये पकौड़े फ्राई हो रहे हैं तब तक चाहे तो गर्मा गर्म चाय चढ़ा दे। और बस ये हमारे मूंग दाल के बहुत ही ज़्यादा क्रंची पकौड़े बनके तैयार है। अब आप इसे इंजॉय करें। और अगर रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।